जेहिन दोस्तों आपके लिए बहुती बड़ी खुस ख़बरी इंडियन एर फोर्स ने अपना सब कुछ डाटा यहाँ पे रिलिज कर दिया है तो सबसे बड़ी अपडेट आप सभी केंडियर्स के लिए है जो की आपकी इनॉल्मेंट लिस्ट भी आ चुकी है और आपके लि प्रोसेस है आपको यहाँ पे टैब में लोगिन करना है आप जो रिजेल्ट देखा तो उसी तरीके से मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में अपडेट कर दूँगा अभी हम बात करेंगे इनॉल्मेंट लिस्ट के लिए वो देखने के लिए आपको इसी पे कलिक करना ह और रेली के लिए आपका ठीक एजुकेशन इंस्ट्रेक्टर है मेडिकल असिस्टेंट है सभी के लिए अपना जो इनॉल्मेंट लिस्ट है वो जारी हो चुका है यहाँ पे आपकर डाउनलोड कर सकते हैं इस वेबसाइट का डायरेक्ट मैंने लिंक दिया है तो इस पे आ दोस्तों आपकी जो एडिशनल इनॉल्मेंट लिस्ट है वो भी जारी होगी यहाँ पे दिया गया है 12 जुन को ओके तो जो भी आपकी इंफॉर्मेशन होगी सब कुछ इन पर शेयर कर दी जाएगी आपको और यहाँ पे नीचे दिया गया है सब कुछ जो नोटिफिकेशन है जो भी document होंगे सब कुछ A2Z है गाइस तो वो सारे के सारी यहां पर दिये दिये गए है तो आपको information इसके मादम से मिलते रहेगी और यहां पर A2Z आपको जानकारी दिये दिये ठीक है अभी मैं आपको दिखा देता हूँ proof के साथ जो मैंने download किया है X group आपका enrollment list information इसके अंदर दी गई है तो यहां पर आप देख सकते हैं यही same process है और कब से आपको अपडेट करना है ठीक है एक साथ 2020 को यानि आपका जो जुलाई के अंदर यहां पर अपडेट होगा दिया गए कि कौन से सेंटर पर होगा ATS के अंदर man candidates है यहां पर DOB यहां पर candidates name है तो सारा data आप चेक कर सकते हैं officially आपकी जारी हो चुकिए enrollment list तो सभी candidates को selection होने वाले सभी candidates को दिल से बदाईया और हार्डिक सूब कामने यदि वीडियो अच्छा लगे तो like and share कर दीजिगा पूरा का पूरा data लेकर में आगे आने वाली वीडियो में आपको पूरा पूरा information देने वालों जेहिन जे भारत इस वीडियो को जार जार लाइक and share कीजिगा चेनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं के तो जरूर सी सब्सक्राइब कर दीजिगा